हेलो फ्रेंड्स, आज की हमारी चर्चा का विषय है जो सरकार के फंड्स होते हैं, भारत सरकार के जो फंड्स हैं वो कौन-कौन से प्रकार के हैं। तो आज के इस चर्चा में हम जो गवर्नमेंट Funds of India हैं वो कितने प्रकार के हैं, किस प्रकार से उनमें जो धनराशि है वो आती है और किन-किन मदों पर वह खर्च की जाती है और उसके लिए क्या प्रक्रिया अपनाई जाती है, आज हम इस पर चर्चा करेंगे। तो जो भारत सरकार के फंड हैं वो तीन प्रकार के हैं। अगर हम उन्हें कहें तीन कैटेगरी में हम उन्हें रख सकते हैं। पहला जो कैटेगरी होती है जिसे कंसोलिडेट फंड ऑफ इंडिया कहा जाता है, जिसे भारतीय संविधान के अनुच्छेद 266 के अंतर्गत रखा गया है। इसमें जो दूसरी कैटेगरी है जिसे हम कहते हैं public accounts of India, जिसे article 266 के अंतर्गत रखा गया है। और इसी के साथ साथ जो तीसरी कैटेगरी होती है जिसे contingency Funds of India कहा जाता है, इसे article 267 के अंतर्गत रखा गया है। तो इस प्रकार से भारत सरकार के पास ये तीन प्रकार के फंड होते हैं। अब हम इन तीनों फंड पर एक एक करके चर्चा करते हैं कि पहला जो है, जो consolidated fund of India है, इसमें जो धन है इसमें कहाँ से आता है और ये जो फंड है ये कैसे क्रिएट होता है। तो इसमें जो धन है वह धन जो सरकार के द्वारा जो भी प्रकार के आ, किसी भी प्रकार के टैक्स होते हैं उस टैक्स से जो आने वाला धन है उसको इस अकाउंट में रखा जाता है। जैसे अगर हम कहें इनकम टैक्स है, जीएसटी है, एजुकेशन है, सेंट्रल एक्साइज है, कस्टम्स है, जो भी इस प्रकार के टैक्स हैं उन टैक्स से जो भी धनराशि आती है उस धनराशि को इस consolidated fund में रखा जाता है। इसी के साथ साथ जो नॉन टैक्स रेवेन्यूज होते हैं उनको भी इसमें रखा जाता है कि अर्थात जो भारत सरकार के द्वारा राज्यों को जो लोन दिए जाते हैं या उसी के साथ साथ जो दूसरे देशों को लोन लिए दिए जाते हैं तो उन दिए गए लोन से जो आने वाला ब्याज होता है उसको भी इसी फंड में रखा जाता है। और इसी के साथ साथ जो सरकार के द्वारा जो पीएसयूज चलाए जाते हैं उन पीएसयूज में जो डिसइन्वेस्टमेंट होता है और उसके आधार पर उससे जब उसमें अगर हम कहें उससे जो प्राप्तियां होती हैं सेल के माध्यम से, जो वो जो प्राप्तियां होती हैं तो उनको भी consolidated fund of India में रखा जाता है। तो इसी प्रकार से जो सरकार है उसके द्वारा जो लोन लिया जाता है, लोन अर्थात चाहे वह देश के अंदर हो या वह देश से बाहर से लोन लिया गया हो, तो उसको भी इसी फंड में रखा जाता है। और इसी के साथ साथ जो अगर हम देखें इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, आईएमएफ है या दूसरे ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उनसे अगर किसी भी प्रकार की ग्रांट मिलती है तो उस ग्रांट को भी कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में ही रखा जाता है। तो इस प्रकार से जो आ, हम कहें प्राप्तियां हैं, जो रिसिप्ट हैं इस फंड के लिए, वो इन इन जगह से आई आ, आती हैं। इसी तरीके से जो अगर हम कहें कि इसमें जो खर्च है, जो कि भारत सरकार के द्वारा जो भी धन का व्यय किया जाता है वह व्यय बेसिकली इसी फंड से किया जाता है। तो इसलिए ये इसलिए महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि ये जो अकाउंट है ये बेसिकली चीफ अकाउंट कहलाता है भारत में, या अगर हम कहें कि प्रिंसिपल अकाउंट ऑफ गवर्नमेंट है तो ये जो कंसोलिडेटेड फंड है वो उस कैटेगरी में आता है। अब है कि जो खर्च है वो कहाँ कहाँ पर होता है इस फंड से, तो जो फंड से खर्च होता है वह खर्च है जो सरकार के द्वारा जो भी कर्मचारी हैं उनकी जो सैलरी दी जाती हैं वो भी इसी फंड पर देय होती हैं। दूसरी चीज़ है इसी के साथ साथ जो इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार किया जाता है, जो भी विकास के लिए सरकार के द्वारा इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार किया जाता है उसको भी इसी में रखा जाता है, या यहीं से कंसोलिडेट फंड से उसको खर्च किया जाता है। इसी के साथ साथ जो सरकार के द्वारा विकास के लिए जो स्कीम चलाई जाती हैं, जो विकास के लिए कार्यक्रम चलाए जाते हैं, उन कार्यक्रमों के लिए भी जो धन की आवश्यकता होती है उसको भी यहीं से लिया जाता है। इसी के साथ साथ जो सरकार के द्वारा जो लोन लिए जाते हैं उन लोन को जो उतारने के लिए जो धन लिया जाता है वह भी इस कंसोलिडेटेड फंड से ही लिया जाता है। तो इस प्रकार से जो खर्च है उसमें जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, चाहे वो स्कीम्स को लेकर है, चाहे वो डेवलपमेंट के लिए है, चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए है, या सैलरी के लिए है, या लोन उतारने के लिए है, तो ये जो सारा आ, सरकार के द्वारा खर्च किया जाता है वह खर्च इस फंड में से ही देय होता है। इस फंड की जो और विशेषता होती है वह है कि इस फंड को सरकार की संसद की स्वीकृति से ही खर्च किया जा सकता है। अर्थात इस को खर्च करने के लिए संसद की स्वीकृति मिलना आवश्यक होता है और संसद की स्वीकृति मिलने के पश्चात ही सरकार के द्वारा इसको खर्च किया जा सकता है। और जिस प्रकार से केंद्र सरकार के पास में जो कंसोलिडेटेड फंड होता है उसी प्रकार की व्यवस्था राज्य सरकारों के पास में भी है कि वो भी अनुच्छेद दो सौ छियासठ के अंतर्गत इस प्रकार का जो फंड है उस फंड को अपने यहाँ पर बनाए बनाते हैं। अब हम बात करते हैं कि इस जो फंड है उसका जो रख रखाव है जो भारत में controller and auditor general of India होता है उसके द्वारा किया जाता है।
अब है कि जो आ, हम बात देखें जो public accounts होता है उस public accounts को किस आ, भारत का जो संविधान है उसके अनुच्छेद 266 के क्लोज टू के अंतर्गत रखा जाता है और इसमें जो धन है बेसिकली वो धन सरकार का अपना नहीं होता। अर्थात जिस प्रकार से जो consolidated fund of in India था उसमें जो सरकार ने जो टैक्सेस लगाए थे उनसे जो धन आया था उसमें वो धन था, जबकि जो public accounts है उसमें जो धन आता है बेसिकली ये वो धन है जो लोगों का पैसा होता है और लोगों का पैसा है, ये सरकार का पैसा नहीं है बेसिकली। तो यहाँ पर जो सरकार की भूमिका है वो सरकार की भूमिका एज ए कस्टोडियन और एज ए बैंकर है। जिस प्रकार से कस्टो उसकी वो कस्टडी में रखता है, उसका संरक्षक रहता है, जिस प्रकार से बैंक में व्यक्ति का पैसा जमा होता है और जब चाहे वो उसे निकाल लेता है, तो इस प्रकार की भूमिका का जो निर्वाह है वो सरकार के द्वारा इन public accounts के माध्यम से किया जाता है। जैसे अगर हम देखें कि इसके सोर्सेज क्या-क्या हैं, तो इसमें जो सोर्स हैं चाहे तो वो जो लोगों का अपना पैसे का जो माध्यम अगर हम कह सकते हैं कि वो जो फिक्स डिपॉजिट करते हैं, इसी के साथ साथ जो पीपीएफ होता है, प्रोविडेंट फंड होता है, न्यू पेंशन स्कीम के माध्यम से है। तो ये जो आ, आ, हम कहें धन है जहाँ की इसमें रखा जाता है, इसी के साथ साथ जो बैंक सेविंग्स होती हैं, नेशनल इन्वेस्टमेंट होता है या एनसीसीएफ के माध्यम से जो धन आता है उसको इसमें रखा जाता है। अगर मैं इसको एक उदाहरण के माध्यम से स्पष्ट करूं तो एक व्यक्ति जो नौकरी आरंभ कर रहा है उसके लिए जो व्यवस्था होती है वह है एनपीएस की, जिसे हम न्यू पेंशन स्कीम कहते हैं। तो न्यू पेंशन स्कीम के लिए सरकार के द्वारा क्या किया जाता है, जो एम्प्लॉय होता है वो क्या करता है, उसकी सैलरी से एक फिक्स अमाउंट है जो डिडक्ट होता है और वो इस अकाउंट में जमा हो जाता है। और व्यक्ति का जब ये धन जो है जमा होता रहता है तो एक समय के पश्चात या जब वो रिटायर होता है या जो उसको बीच में आवश्यकता होती है तो ऐसी स्थिति में वह जब चाहे उस धन को वहाँ से ले सकता है। और ये जो धन है ये उसका धन होता है चूंकि, तो ये उसके ऊपर है कि जब चाहे वह उसका लाभ उठा सकता है। सरकार के द्वारा ये जो सारा आ, हम कहें एज ए कस्टोडियन वर्क किया जाता है, तो सरकार के द्वारा ये जो पब्लिक अकाउंट होता है इसमें जो भी धन जमा होता है तो सरकार के द्वारा वो वह विकास के कार्यों के लिए या जहाँ पर सरकार को आवश्यकता होती है वहाँ पर वह उसका प्रयोग करता है। और इस प्रकार से जो इंटरेस्ट इसके माध्यम से होता है तो सरकार के द्वारा उसको पे किया जाता है। ये है जो पब्लिक अकाउंट होता है उसकी जो व्यवस्था है वो इस प्रकार से मैनेज की जाती है। यहाँ जो अगर हम एक महत्वपूर्ण चीज़ है, it is disposable of the executive, means जहां पर consolidated fund की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी थी वो उसके लिए अप्रूवल जो वो संसद का चाहिए था, तो यहाँ पर जो कार्यपालिका है उसकी भूमिका महत्वपूर्ण हो जाती है। अर्थात इसमें public accounts में जो संसद की स्वीकृति है उसको लेना आवश्यक नहीं हो, होता है। तो इस प्रकार से यह महत्वपूर्ण हो जाता है। इसमें संसद में केवल जो सरकार के द्वारा है उसमें जो public accounts है उसका लेखा जोखा जो है वो संसद में रखा जाता है। तो इस प्रकार से public accounts जो है उसका मैनेजमेंट सरकार के द्वारा किया जाता है। अब जो फंड का तीसरा प्रकार है जिसे हम कहते हैं contingency fund of India, और इसका जो प्रोविज़न है भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद है 267 क्लोज 1 में किया गया है। और जैसा कि इसके नाम से ही हमें स्पष्ट होता है कि कंटिजेंसी अर्थात आपातकाल के लिए। इसमें जो भारतीय संविधान में एक व्यवस्था की गई है कि संसद चाहे तो इस प्रकार की व्यवस्था के लिए वह Act बना सकती है जिसमें कि सरकार को जब आवश्यकता होगी तो वह इस contingency fund से धन ले सकता है और उस आपातकाल स्थिति में इसका प्रयोग किया जा सकता है। जहां पर कि रिक्वायरमेंट होती है इन केस ऑफ डिजास्टर है, नेचुरल क्लैमिटीज़ हैं, या इसी के साथ साथ कहीं इस तरीके की चीज़ें आ जाती हैं जहां पर सरकार को इमीडिएट होती है, जैसा हमने देखा आ, कुछ सालों पूर्व केदारनाथ में हुआ था, और अभी हमने देखा जो साइक्लोन उड़ीसा में आए हैं उनसे भी हम देख सकते हैं जहाँ पे सरकार को इमीडिएट उसकी आवश्यकता होती है, तो संसद के द्वारा इस प्रकार की व्यवस्था की जाती है। इसी को ध्यान में रखते हुए नाइनटीन फिफ्टी में संसद के द्वारा एक Act पास किया गया था, जिस Act को contingency fund of India act के नाम से जाना जाता है। और इस Act में जो प्रावधान है वह है कि इसमें जब यह आरंभ किया गया था तो जो व्यवस्था थी वह थी कि इस अकाउंट में 50 करोड़ का जो अमाउंट है वो हमेशा रहेगा और सरकार को जब भी आवश्यकता होगी वह उससे निकाल लेगी। लेकिन अब जैसे जैसे परिस्थितियां बदल रही हैं और लगभग अब हम देखें कि सात दशक इन चीज़ों को पूरा हो गए हैं, तो सरकार के द्वारा इस धन का जो अमाउंट है उसे 50 से बढ़ाकर 500 करोड़ रुपए कर दिया गया है। अर्थात ये जो contingency fund है, इस contingency fund में हमेशा 500 रुपये जो है वह आ, हम कहें रहता है, और जब भी इस तरीके की आवश्यकता होती है तो सरकार के द्वारा उस धन का प्रयोग किया जाता है। अब इसमें जो महत्वपूर्ण चीज़ है कि जो ये धन सरकार के द्वारा यहाँ से लिया जाता है, बेसिकली एक तो ये स्टेट्यूटरी फंड है जो कि parliament के द्वारा Act के आधार पर इसे पारित किया गया है और इसे उन स्थितियों में लिया जाता है जनरली जबकि parliament का सेशन नहीं चल रहा होता। और चूँकि इसमें चूँकि parliament प्रोसेस में एक टाइम लगता है धन के सैंक्शन होने से के लेकर, लेकिन जो इस तरीके की आपदाएँ आती हैं जिन्हें हम कहें अनएक्सपेक्टेड और अनफोर्सिन एक्सपेंडिचर जो आ, आ जाते हैं, जहाँ पर कि उतने लंबी प्रक्रिया के वेट नहीं किया जा सकता, उसमें इमीडिएट सरकार को एक्शन लेना होता है। तो ऐसे स्थिति में जो ये धन है जिसे कि अगर हम कहें कि it is at the disposable of the president to meet some emergency situations, तो वो जो व्यवस्था है उसके तहत यहाँ पर इसको खर्च किया जाता है। अब अगर हम इस फंड के सोर्स की बात कहें कि ये सोर्स कौन सा है या कहाँ से इसमें धन आता है, तो इसके पीछे जो धन का सोर्स है वह है कि जो धन अगर 500 करोड़ रुपए में से सर के संसद के द्वारा, सरकार के द्वारा अगर इस धन का प्रयोग किया जाता है किसी भी इमरजेंसी के लिए, तो उसमें से उसके पश्चात जो सैंक्शन अमाउंट है, जो धन खर्च कर किया गया है, वह धन the amount sanction by the president after its हम कहें कि rectification by the parliament transfer from the consolidate fund. जो धन खर्च हुआ है उसे संसद के सत्र के साथ उसको संसद से अप्रूवल लेने के बाद consolidated fund से इसको contingency fund में ट्रांसफर किया जाता है। तो अर्थात जितना धन है 500 करोड़ की जो लिमिट है वो धन उसमें हमेशा बना रहता है। इसका उद्देश्य ये होता है कि जब भी सरकार को आवश्यकता होती है वह उस धन का प्रयोग कर सकती है। भारत में केंद्र के साथ साथ राज्य सरकारों के पास में भी ये व्यवस्था है कि the each state can have its own contingency fund establish under article 267(2)। यहाँ पर 267(2 के अंतर्गत राज्य सरकारों को भी ये प्रावधान है कि वो अपना जो contingency fund है उसे रख सकते हैं। और अगर हम केंद्रीय स्तर पर देखें, जो secretary of finance ministry, secretary of finance ministry hold this fund on behalf of the president of India. जो ये सेक्रेटरी है वो प्रेसिडेंट के बिहाफ पे ये जो फंड है उसको होल्ड करता है। तो इस प्रकार से जो यह कंटीजेंसी धन है उसको खर्च किया जाता है। तो ये है सरकार के तीन प्रकार के फंड। अब मैं इसे थोड़ा सा ब्रीफ कर देती हूँ। सरकार के तीन प्रकार के फंड होते हैं। सरकार के पास में कंसोलिडेटेड फंड जिसे हम कहते हैं, public accounts कहते हैं, और तीसरा जो होता है वो contingency fund होता है। कंसोलिडेटेड फंड में जो भी सरकार ने रिवेन्यू, अगर हम कहें टैक्स के माध्यम से जो रेवेन्यू आता है वो रखा जाता है, लोन लिया जाता है, और इसी के साथ साथ जो डिसइन्वेस्टमेंट होता है वहाँ से धन आता है, वो लिया रखा रहता है। सरकार के द्वारा जो मेजर एक्सपेंडिचर होता है, चाहे वो सैलरी है, इंफ्रास्ट्रक्चर है, और इसी के साथ साथ जो हम कहें स्कीम्स चलाई जाती हैं उन पर खर्च किया जाता है और parliament का अप्रूवल आवश्यक होता है। जो वहीं पर जो public accounts है वहाँ पर सरकार का पैसा नहीं होता, वो अपना public accounts में जो बेसिकली पैसा होता है वह ना लोगों का होता है, लोगों की जो सेविंग्स होती हैं, बैंक्स की जो होती हैं या एनसीएसएफ का जो होता है वो पैसा रखा जाता है। Basically here government work as a custodian और एज ए बैंकर, और जब लोगों को आवश्यकता होती है उनका धन उनके द्वारा वह ले लिया जाता है और इसके पास जो पावर है वो एग्जीक्यूटिव के पास इसकी पावर होती है। तीसरे प्रकार का कंटीजेंसी का होता है, जहां पर कि सरकार के द्वारा आपातकालीन स्थितियों में, चाहे वो डिजास्टर हैं या अर्थक्वेक हैं या इसी के साथ साइक्लोन है, किसी भी प्रकार की आपातकाल की स्थिति आती है तो उसमें वह खर्च किया जाता है। और जब वो खर्च हो जाता है जितना अमाउंट, जो कि 500 करोड़ की लिमिट होती है, तो consolidated fund से वह संसद की स्वीकृति के पश्चात वहाँ पर ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। तो इस प्रकार से ये संसद के सरकार के पास में तीन प्रकार के फंड पाए जाते हैं। इसी के साथ आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।